नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे स्टारलिंग सैटलाइट की आसमानी दुनिया रहसों से बरी होती है अनन्त अकाश में रहस्या बरे पड़े हैं कभी कभी उन्ही एकादर रहस्यों वो जब हम आप नंगी आँखों से दिदार करते हैं तो अचंबित होते हैं कभी रोशनी कभी बोवंडर तो कभी अध्भुत तारे कई बार तो ये हमें फैंटीसी की दुनिया के किरदार लगते हैं तो क्या आप आस्मान में दिखने वाले अजब गजब तारे किसी रहस्या का हिस्सा होते हैं या इनके पीछे कोई विज्ञानी कारण होते हैं आइए समझने की कोशिश करते हैं यूपी की राजजानी लखनव और लखमीपुर खीरी के इलाके में अचानक से रात में तारों की एक लड़ी दिखाई पड़ी तारों के इस लड़ी को देखने के बाद तो कुछ लोग इसे धर्ती की शक्ती के आस्मान में जाने की अनहोनी मान बैठे और रात अपनी चतों पर पूजा करने लगे वहीं कुछ लोग इसे अनजानी शक्ती मानने लगे शाम के करीब साड़े साथ बज़े आस्मान में एक तारों की लड़ी सी दिखाई थी इसे देखने के बाद लोग तर के कुछ ऐसे वीडियो हरदोई और कानपूर में भी रिकोर्ड किये गए और कल शाम आठ बज़े के करीब ये लड़ी गंगानगर के जिले के आस्पास के गाउं में भी देखी गई आईए हम आपको बताते हैं कि आस्मान में तारों की ये लड़ी क्या थी दरहसल ने तो ये कोई धर्ती के शक्ती आस्मान में जा रही थी ना ही कोई रहसे में वस्तूत थी दरहसल ये दुनिया के सबसे अमीर शक्स औरन मस्क की स्टारलिंग 51 सैटलाइट ट्रेन थी मस्क का स्पेसेक्स फॉलकन 9 रोकेट फ्लोरीडा के कैप केंडरलवल स्पेस 4 स्टेशन से 51 स्टारलिंग इंटरनेट सैटलाइट को अंतरिक्ष की कक्षा में लेकर उड़ा था स्पेसेक्स अब तक अंतरिक्ष में 3000 से ज़्यादा स्टारलिंग सैटलाइट भेज चुका है गाइज ऐसी इंफर्मेटी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें दोस्तों